Hello and I welcome you to Vigyan Recharge. Artillery gun जंग के मैदान का एक ऐसा हथियार जो अपने दम पर जंग का नतीजा बदलने की ताकत रखता था। इस वीडियो में हम जानें कैसे जापान और जर्मनी के द्वारा विकसित की गई आर्टिलरी गन ने अमेरिका और अलाइड फोर्सेस का मार मार के भरता बना दिया था। आर्टिलरी गन कितने तरह की होती है, किस तरह से चलाई जाती है, टारगेट लॉक कैसे करते हैं, फायर करने का सिस्टम और लड़ाकू विमानों द्वारा अपनाया गया आर्टिलरी गन की फायर से बचने का तरीका जानने को मिलेगा इस वीडियो में सब कुछ। एंटी एयरक्राफ्ट गन आमतौर पर दो तरह की होती है, पहली हैवी आर्टिलरी गन और दूसरी स्मॉल कैलिबर ऑटोमेटिक गन, और दोनों को चलाने का तरीका भी बिल्कुल अलग है। यहाँ तक कि दोनों की ट्रेनिंग भी अलग होती है। इसे गलती से भी बजाज और हीरो मोटरसाइकिल से कंपेयर मत कर लेना कि एक चलानी आ गई तो दूसरी भी चल जाएगी। कभी आप सोच रहे हो कि दोनों गनर एक दूसरे से बोलते होंगे भाई ला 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 तेरी वाली गन आज मैं चलाकर देखता हूं, और पता लगा अपने ही एयरक्राफ्ट की पूंछ पर गोले दागने शुरू कर दिए। ऐसा तो बिल्कुल ना होता। तो चलो जानते हैं होता क्या है। देखो भैया, हैवी आर्टिलरी गन दुश्मन देश के लड़ाकू विमान पर एग्जैक्ट निशाना तो ना लगा सकती, तो इसलिए उसमें टाइम फ्यूज शेल का इस्तेमाल किया जाता है। अब ये क्या चीज है? टाइम फ्यूज शेल तोप का वो गोला है जिसके फटने के समय को कंट्रोल किया जा सकता है। अब इस तरह के शेल को एयरक्राफ्ट के जितना नजदीक हो सके फायर किया जाता है ताकि उसके धमाके से पैदा होने वाले छर्रे लड़ाकू विमान में घुसकर उसे नष्ट कर सके। लेकिन लाइट आर्टिलरी गन के शेल जहाज से टकराने के बाद ही फटते हैं, और क्योंकि तेज रफ्तार पर उड़ते हुए जहाज पर निशाना लगाना आसान नहीं है, इसीलिए हैवी आर्टिलरी गन के मुकाबले लाइट आर्टिलरी गन का फायरिंग रेट बहुत ज्यादा होता है, जिसे कंट्रोल किया जा सकता है। हैवी आर्टिलरी गन की शेल एक सेकंड में एक हजार फुट की दूरी तय करती है और लगभग सत्ताईस हजार फुट की दूरी तय करने में सत्ताईस सेकंड का समय लगता है। ये हवाई जहाज अपने साथी प्लेन के साथ बॉम्बर फॉर्मेशन बनाकर दुश्मन के इलाके में घुस गया, जिसकी रफ्तार लगभग दो सौ मील प्रति घंटा है। अब अगर गनर इस प्लेन पर निशाना लगाकर गन को फायर करे तो उसका निशाना सौ परसेंट चूक जाएगा। वो इसलिए क्योंकि जब तक ये शेल अपने टारगेट वाली जगह तक पहुंचेगा तब तक पूरी हवाई जहाज की फ्लीट लगभग दो मील आगे जा चुकी होगी। इसीलिए एक गनर हमेशा अपने टारगेट से लीड लेकर ही फायर करता है। अब देखो, जंग के मैदान में बहुत कुछ दांव पर लगा होता है, इसलिए सिर्फ अंदाजा लेकर तो निशाना नहीं लगाया जा सकता। तो किसी एयरक्राफ्ट को हिट करने से पहले मैथमेटिकल कैलकुलेशन करके एग्जैक्ट सही लीड को कैलकुलेट किया जाता है। आओ जानते हैं ये काम कैसे करते हैं। सबसे पहले दूरबीन जैसी ऑप्टिकल मशीन पर एयरक्राफ्ट का पता लगाकर उसे क्रॉस हेयर पर रखा जाता है ताकि उसके चाल चलन और हरकतों पर लगातार नजर बनाई रखी जा सके। क्या पता कब हवा में गुलाटी मार दे। जब वो एयरक्राफ्ट क्रॉस हेयर पर होता है तो उसकी एंगुलर हाइट और उसकी दिशा का सही अनुमान लगाया जाता है। इसी दौरान एक टेलीस्कोपिक रेंज फाइंडर जमीन से विमान की ऊंचाई का पता लगाता है। लेकिन मान लो दुश्मन देश है बड़ा चालाक और उसने खराब मौसम का फायदा उठाकर अपने हवाई जहाज भेज दिए, तो ऐसी स्थिति में तो ये चीजें काम ना करने वाली। तो तब हम इस्तेमाल करेंगे रेडार का। फिर ये सारी जानकारी रेडार की मदद से जुटाई जाएगी। अब चाहे आप ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करें या रेडार का, दोनों ही स्थिति में ये सारी जानकारी तार की मदद से एक डायरेक्टर को भेजी जाती है, जो सारी मैथमेटिकल कैलकुलेशन करके विमान से आगे निशाना लगाने की सही लीड पता करके गन को ऑटोमेटिकली सेट कर देता है। भाई साहब, अगर आप ये सारी जानकारी से सही लीड लेकर आर्टिलरी को फायर करके टारगेट को हिट करने के बारे में सोच रहे हो तो जिस रफ्तार से ये ख्याल आपके दिमाग में आया उतनी ही तेजी से इसे निकाल दो, क्योंकि ऐसा तो ना होता। इसकी कोई गारंटी नहीं है कि अभी भी निशाना अपने टारगेट पर लग जाएगा। तो अब दिमाग में आता है एक सवाल, क्या ये प्लेन हिट किया जा सकता है या बस यूं ही हवा में हाथ पैर मारते रहेंगे? देखो, हंड्रेड परसेंट तो किसी भी चीज की गारंटी नहीं है, लेकिन प्लेन को हिट करने की संभावना बढ़ाने के लिए किया जाता है बैटरीज का प्रयोग। अब इसे आप कार मोटरसाइकिल की बैटरी मत समझ लेना। एक से ज्यादा आर्टिलरी गन, कैनन या होवित्जर जब एक साथ मिलकर काम करती हैं तो उन्हें बैटरीज कहा जाता है। अब जब तक प्लेन रेंज में रहेगा, डायरेक्टर इस सेटिंग को एडजस्ट करके नए टारगेट पर लगातार फायर करता ही रहेगा। इस समय आप जो देख रहे हैं इसे ही कहते हैं बैटरीज के द्वारा कोऑर्डिनेशन में किया जा रहा फायरिंग डेमोन्स्ट्रेशन। अब जंग के मैदान में थोड़ी थोड़ी दूरी पर बहुत सारी बैटरीज इकट्ठी लगाई जाती हैं। मैं दोबारा बता रहा हूं, बैटरीज का मतलब एक से ज्यादा आर्टिलरीज गन का एक साथ कोऑर्डिनेशन में फायर करना, और ये सारी बैटरीज प्रॉपर लीड लेकर ही फायर करती हैं, जैसा इंस्ट्रक्शन इनके डायरेक्टर के द्वारा इनको दिया जाता है। एक बैटरी किसी विमान पर जब तक फायर करती है जब तक वो विमान उसकी रेंज में रहता है, और जैसे ही विमान बैटरी की रेंज से निकल जाता है तो नई बैटरीज ये जिम्मेदारी उठा लेती हैं। इस प्रोसेस को मिलिट्री में कंटिन्यूअसली पॉइंटेड फायर कहा जाता है, और एक्चुअल में ये कुछ आपको ऐसा दिखाई देगा, यानी एक से चार गोलों की इकट्ठी बरसात। फायरिंग के इसी तरीके को सबसे ज्यादा सटीक और सबसे ज्यादा डेंजरस कहा जाता है। अब जानते हैं प्रेडिक्टेड कॉन्सेंट्रेशन फायर के बारे में। अब इस तरह के फायरिंग मैकेनिज्म में एक मास्टर कंट्रोल सेंटर उस एरिया की सभी बैटरीज को कोऑर्डिनेशन में फायर कराता है। इस एनिमेशन में हर एक गन अपनी बैटरी को रिप्रेजेंट कर रही है, यानी एक गन चार पांच आर्टिलरी गन को रिप्रेजेंट कर रही है। सबसे पहले टारगेट की दूरी, रफ्तार और ऊंचाई का पता लगाया जाता है, और ये काम लगातार किया जाता है ताकि इस डाटा का एवरेज निकालकर सही पॉइंट ऑफ टारगेट का पता लगाया जा सके। इस इंफॉर्मेशन के इकट्ठा होते ही बैटरीज को टारगेट पर लॉक किया जाता है, और ऐसा होने के बाद किया जाता है फायर। और जब तक फायर किए गए शेल हवाई जहाज तक पहुंचते हैं, इसी दौरान नए टारगेट का पता लगाया जाता है और बैटरीज को अगले टारगेट की तरफ पॉइंट कर दिया जाता है। हालांकि प्रेडिक्टेड कॉन्सेंट्रेशन फायर मैकेनिज्म पहले वाले की तरह ज्यादा एक्यूरेट नहीं है, पर फिर भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, और ये रियलिटी में आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा। लेकिन ये सब कुछ करने के बाद भी टारगेट को हिट करने की कोई गारंटी नहीं है, यानी एक गनर के सामने खड़ी होती है उसकी सबसे बड़ी वीकनेस, यानी टारगेट की प्रेडिक्शन। जब कोई एयरक्राफ्ट गनर के द्वारा ट्रैक किया जाता है तो इसमें लगभग पांच सेकंड का समय चला जाता है। अब डायरेक्टर के द्वारा कैलकुलेशन करके फ्यूचर टारगेट पॉइंट का पता लगाने में और पांच सेकंड का समय लग जाता है, और उसके बाद गन के द्वारा फायर की गई शेल को लगभग अपने टारगेट पे पहुंचने में पच्चीस सेकंड का समय लगता है, यानी टारगेट को देखकर फायर करने के बीच में टोटल पैंतीस सेकंड का समय चला जाता है, और इसके बाद नया अनुमान लगा के फायर करने में और पैंतीस सेकंड लगते हैं। लेकिन अगर कोई प्लेन अपना पच्चीस सेकंड के बाद रास्ता बदल दे, तब ऐसी स्थिति में उस पर निशाना कैसे लगाएंगे? अब गनर को नए टारगेट पॉइंट का पता लगाना पड़ेगा, और इसकी कोई गारंटी नहीं कि प्लेन उड़ाने वाला पायलट दोबारा से अपना रास्ता ना बदले। और ये तो थी कंटिन्यूअसली पॉइंटेड फायर की बात, और प्रेडिक्टेड कंसंट्रेशन में तो ये समय और भी ज्यादा लगता है। टारगेट के रास्ते का पता लगाने में लगभग पच्चीस सेकंड का समय चला जाता है और फ्यूचर टारगेट पॉइंट की प्रेडिक्शन में और पांच सेकंड का समय लगता है। सभी बैटरीज को कोऑर्डिनेशन में किसी एक टारगेट पॉइंट पर लॉक करने में लगभग दस सेकंड का समय और लगता है और बैटरीज के द्वारा फायर किए जा रहे शेल को टारगेट तक पहुंचने में और पच्चीस सेकंड का समय लगता है, यानी टोटल हुआ पैंसठ सेकंड। अब अगर इससे पहले जहाज ने अपना रास्ता बदल दिया तो भैया गनर की समझो लग गई लंका। अब ये है फाइटर पायलट का व्यू, जो कि बड़ी आसानी से गनर की प्रेडिक्शन को फेल कर सकता है। अब ये कोई अंदाजे से नहीं चलता, बल्कि इसके पीछे भी प्रॉपर रिसर्च है। आइए समझाता हूं कैसे अलग अलग ऊंचाई पर फ्लाइट का पाथ चेंज किया जाता है। दस हजार फीट की ऊंचाई पर लगभग हर दस सेकंड में फ्लाइट का पाथ चेंज करना पड़ता है और बीस हजार फुट की ऊंचाई पर यह समय बढ़कर बीस सेकंड होता है और तीस हजार फुट की ऊंचाई पर लगभग तीस सेकंड। अगर कोई प्लेन अपने रास्ते को बदलने में इससे ज्यादा लंबा समय लेता है तो भैया गनर उसके क्रियाक्रम का कार्यक्रम सेट कर देगा। आइए अब जानते हैं किसी फाइटर प्लेन को कौन कौन से चेंजेस नहीं करने चाहिए। इस तरह का रिपीटेड चेंज तो बिल्कुल ना करें, क्योंकि इसका एवरेज निकाल के फ्यूचर पॉइंट ऑफ टारगेट पता किया जा सकता है। ये तो था डायरेक्शनल चेंज, लेकिन यही चेंज एल्टीट्यूड यानी हाइट पर भी किया जा सकता है और उसके साथ भी यही सेम परेशानी है। इसका भी एवरेज निकाल के फ्यूचर टारगेट पॉइंट का पता किया जाएगा। फाइटर पायलट को एक ही कर्व को भी फॉलो नहीं करना चाहिए, वहां भी उसके फंसने के पूरे चांस है और ये कर्व साइड में ही नहीं बल्कि ऊंचाई के साथ भी हो सकता है। इस तरह के चेंजेस से बिल्कुल बचना चाहिए। इसीलिए फाइटर प्लेन के पायलट को ट्रेनिंग के दौरान पांच हजार फुट की ऊंचाई और बीस डिग्री का चेंज हर दस सेकंड में लाने के लिए ट्रेन किया जाता है और ये दोनों चेंज एक साथ लाने चाहिए। आर्टिलरी गन की फायर से बचने के लिए ये सारी हरकतें एनिमी की टेरिटरी में पहुंचने से तीन मिनट पहले शुरू की जाती हैं, क्योंकि एक फाइटर प्लेन के पायलट को यह कभी पता नहीं चलेगा कि एक गनर ने उस पर कब निशाना लगा दिया। अब भैया गनर भी पूरे चालाक है। इस तरह की स्थिति से निपटने के लिए एक तीसरे तरह का फायरिंग मैकेनिज्म भी यूज किया जाता है, जिसे कहते हैं बराज फायरिंग। इस तरह की फायरिंग में हवा में एक इमेजिनरी क्यूब के अंदर फायर किया जाता है, इस उम्मीद में कि हवाई जहाज कितनी भी कलाबाजी कर ले लेकिन वो फायरिंग रेंज में आ ही जाएगा। अब यहां पर प्लेन के पास बचने के रास्ते बहुत कम हैं। बोलूं तो जितना जल्दी यहां से वो बच के निकल सके उतनी तेज रफ्तार से निकल लेना चाहिए, नहीं तो उसके हिट होने के पूरे चांस हैं। लेकिन इसका एक नुकसान भी है, अगर कोई फाइटर प्लेन यहां से बच के निकल गया तो उसको दोबारा टारगेट पे लाना लगभग असंभव है। कई बार आर्टिलरी के द्वारा फेक फायर करके भी फाइटर प्लेन को पहले से ही टारगेट किए गए बराज लोकेशन की तरफ मोड़ दिया जाता है। अब इन आर्टिलरी गन की भी एक एक्यूरेसी रेंज होती है, पंद्रह हजार फीट तक तो इन्हें कोई दिक्कत नहीं है। बीस हजार फुट की ऊंचाई पर इनकी एक्यूरेसी पहले के मुकाबले लगभग आधी हो जाती है और ये लगातार ऊंचाई के साथ इसी रेट से घटती है। किसी भी युद्ध को जीतने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी होती है इंफॉर्मेशन। अगर आपको एनिमी आर्टिलरी की सही पोजीशन और उनके फायरिंग रेंज का पता है तो फाइटर प्लेन उससे बड़ी आसानी से बच सकते हैं। अब इससे ज्यादा आर्टिलरी से जुड़े हुए मिलिट्री सीक्रेट्स की जानकारी पब्लिक डोमेन में देना ठीक नहीं होगा। हालांकि मैं इस बात से इनकार नहीं करूंगा कि इससे ज्यादा जानकारी ऑलरेडी पब्लिक डोमेन में पहले से ही है, तो अगर और ज्यादा ज्ञान की खुजली हो रही है तो आर्टिलरी गन के ऊपर पहले से ही मार्केट में कुछ किताबें अवेलेबल हैं। इससे जुड़ी किसी भी बुक को मैं रेकमेंड नहीं करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।